हेलो दोस्तों नमस्कार क्या हाल चाल आज 31 मई दिन सुकरवार हिंदी ते थी किरस्न पक्ष अस्तमी चलिए फटा फटा आज की बड़ी ख़बरों पर नज़र डालते हैं अब टीम सी सवीधान पर भी खुलकर हमला करने लगी है बंगाल में बोले पी एम मौदी लुक्सबा चुनाओतो जार चुबिस के अन्तिम चर्ण से पहले पच्चिम बंगाल में बयान बाजी तेज हो गई है पी एम मौदी ने बंगाल की आखरी रेली में मुस्लिम आरक्षन और गुस्पेटियों को लेकर टीम सी पर जुबानी हमला किया उन्होंने ये भी कहा कि ममतब इनर्जी सरकार पिछडों दलीतों और आदिवासियों का हक्षीन कर मुस्लमानों को दे रही है तो कीम सी सरकार तुष्टी करन के लिए देश के समिदान पर भी खुलकर हमला करने लगी है हमारे समिदान ने दलीतों पिछडों को आरक्षन दिया है लेकिन बंगाल में उस आरक्षन की खूली लूप हो रही है मुसलमानों के फर्जी OBC सर्टिपिकेट बनाए जा रहे है OBC समाज का हग चिनकर मुसलमानों को दिया जा रहा है फाइनल राउंड से पहले नेता जी पर गमासान ममता ने पिये मोधी पर साधा निशाना पच्चि मंगाल की मुख्य मंतरी ममता बेदर जी ने परदान मंतरी नरेंदर मोधी पर एक बार फिर निशाना साधा ममता बेनरजी ने कहा कि परदानमंत्री निरेंदर मोधी कोलकत्ता में रोडशो करते हैं नेता जी की मूर्ति पर मालिया अरपन करते हैं लेकिन अगर वो उन्हें सम्मान देते तो 23 जनवरी को उनका जैनती पर राष्ट्य आवकास गोशित करते बगवान को दंगे नहीं बढ़ताना चाहिए सियम ममता का पियम मोधी परवार आकरी दोर के चुनाव पर चार से पहले पच्चिम बंगाल की ममता बेनरजी ने परदानमंत्री निरेंदर मोधी को गेरा है ममता बेदर जी ने कहा कि आगर परनारमंत्री नरेंदर मोदी भगवान है तो हम उनका मंदिर बनवाएंगे उनकी पूजा करेंगे लेकिन अगर वह भगवान है तो राजनिती ना करें आईए देखते हैं क्या कुछ कहा ममता बेदर जी ने बेदर जाए दाली जे देवोता होए तात्तो राजोरीती करा शुभावापायना तात्तो अतीहींग्शा स्वडरार शुभावापायना दांगा करा स्वभावावापायना ता जो नेक्रे मोंडीर कमदिर विच्छी आपनी बशू आपनाके नकुलदाना देबो बात तो दिल्ले में लग रहा दो जार रुपे का जुर्माना, 200 टीम रख रही है नजर। रश्टे राजदानी बीशन गर्मी के काण पानी की कमी का सामना कर रही है। दिल्ली की मंतरी आतिशी ने मंगलवार को हरियाना पर एक मई से दिल्ली के हिस्से का पानी नहीं देने का आरोप लगाया। उन्होंने लोगों से पानी की बरबादी को रोकने की अपील की है। दिल्ली फायर विर्गेड को एक ही महिने में आए 200 कॉल परचंड गर्मी के साथ बढ़ गई है आग की गटनाएं। 24 गंटे में आग से जुड़े 188 कॉल परप्त हुए जो की यह इस साल में एक दिन के बीतर दर्ज किये गए सबसे अधिक कॉल थे। आपको बता दें की दिल्ली में तापमान 50 डिग्री सेल्सियस के उपर जाने से आग से संबधित गटनाओं में विर्दी देखी जा रही है। सीएम पटनाय की तबियत बिगडने की जाच जरूरी मयूर बंज में बोले पीएम मोदी। परदान मंत्री नरेंदर मोदी ने ओडिशा के मुख्य मंत्री नवीन पटनाय की तबियत पर सवाल उठाए है। मोदी ने पूछा कि एक सवाल में उनकी तबियत ऐसे अचानक कैसे भीगड़ गई। परदान मंत्री ने ये भी कहा कि उनकी सरकार 10 जून के बाद उडिशा में एक स्पेशल कमेटी का गठन करेगी जो नवीन पटनाय की तबियत की जाच करेगी। इस में उस लॉबी का तो हाथ नहीं है ने जो नवीन बाबु के नाम पर परदे के पिछे उडिशा में सत्ता भोग रहे हैं। इस रहस्य से परदा उठना जरूरी है उठना चाहिए ना परदा उठना चाहिए ना परदा उठना चाहिए ना इसका परदा उठना चाहिए इसकी जांच आवश्यक है इसलिए दस जुन के बाद पुरी सामे भाजब सरकार का विजय होने के बाद हमारी सरकार उडिसा की भाजपा सरकार एक स्पेशल कमिटी का गठन करेगी और ये जाच करेगी कि अचानक नवीन बाबु की तबियात क्यों गिरती जा रही है दिली में जल संकट आम आदमी पार्टी ने हर्याना को बताया जिम्मेदार सुप्रीम कोर्ट जाएगी केजरिवाल सरकार दिली की जल मंतरी आतिसी ने कहा हम एक सेंटरल वाटर टैंक का वार रूम दिली जलबोरड में स्थापित कर रहे हैं इस वार्रूम का नितरतो एक सीनियर IAS अधिकारी दवारा किया जाएगा जो भी दिल्ली पानी का टेंकर चाहते हैं वे 19-16 पर कॉल कर सकते हैं नरेंदर मोधी ने कमजोर की परदानमंत्री पद की गरीमा पूरव पीम मनमोहन सिंग ने साधा निशाना पूरव परदानमंत्री मनमोहन सिंग ने पीम नरेंदर मोधी पर निशाना साधा और उन पर एक विशे समुदाई या विपक्स को टार्गेट करने के लिए नफरती और एसंसदिये बासन देकर परदानमंत्री पद की गरीमा को कमजोर करने का आरोप लगाया है एंडिये की हुई हार तो उसके बाद करेंगे कारून में सुधार बोले केजरिवाल दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल ने एंडिया टूडे टीवी के सरदेसाई से खास बात चित की इस दोरान उन्होंने कई मुद्दो पर बात की केजरिवाल से पूछा किया कि आपने एक रैली में कहा था कि अगर बीजेपी को वोट दिया गया तो उन्हें जेल जाना होगा इसे लेकर उन्होंने जवाब दिया है देखें वीडियो जेल तो मुझे दो तरिक को जाना है नतीजे चार को आएंगे कहने का मतलब यह है कि अगर NDA हार जाती है मोदी जी हार जाते है तो कानूम को ठीक करेंगे जिन लोगों को जबरस्ती जेलों में ठूसा हुआ है उन लोगों को बेल मिलेगी इमानदार लोग जो भी जेलों मे सड़ रहे हैं उनको बाहर निकाला जाएगा और जो बेइमान लोग हैं जिनको इन्होंने अपनी पार्टी में शामिल करा के उनके सारे केसे रफा दफा कर दिये कितने लोग हैं इस देश की जितने भरष्ट लोग थे वो बीजेपी में ये लोग अपनी पार्टी में शाम के लिए बनाया खास गीत बिहार की कारा काट सीट से निर्दलिय उमिद्वार पवन सिंग गाकर अलग अंदाज में जनता से वोट मांग रहे हैं पवन सिंग ने बताया कि उनका केंपेंड सौंग यूट्यूब पर ट्रेंडिंग में भी रहा यह काना कारा काट की जनता को य तो नोटा भाई हमारे इंडर्श्टी का दुलारा प्यारा कलाकार है स्टार है इसका नाम है अरवीन अकेला प्यार से उसको लोग कल्लू बोलते हैं नमस्ते नमस्ते यह आप एनरजी या जोस हमारे भाईयों में देख रही हैं मेरा भाई ही मुझे संताना दे रहा है मेरे गाने का बोल है जिसे खलीफ घाया कमनर रहा है तो कलू का घाना के साथ मतलब 카лам के सामने जो हमारे भाई थे वो सब साथ में गा रहे चुनाओ का गीत सबको याद हो गया है मेरा गाना ये है अरे सुना ये बढ़ की माई, सुना ये बढ़ का भाई, काकी चाची दादी बात रखियाई याद आईल का राकाट तो हर पवनवा, मांगे ला घोमी घोमी तेज स्तक के मामले में IPL के सामने नहीं टिकता T20 वर्ल्ड कप आँकड़े देख चोक जाएंगे आप T20 वर्ल्ड कप 2024 से इस बार दो जून से अमेरिका और वेस्ट इंडीज की मेजबानी में खेला जाएगा जबकि फाइनल 29 जून को होगा इस बार ट्रेविस हैड रोहित सर्मा, विल जैक्स, विराट कोली, जोनी, बेर स्टो और डेविड मिलर जैसे स्टार खिलाडियों से दासु रिकोर्ड की उमीद है इसमें सबसे तेज सतक का रिकोर्ड काफी खास है राजदानी दिल्ली में गर्मी की रिकोर्ड छलांग 22.3 डिगरी पहुँचा पारा दिल्ली में गर्मी के सारे रिकोर्ड तूट गए हैं, गर्मी ने दिल्ली में एक नया रिकोर्ड बना दिया है दिल्ली के मुंगेसपुरी इलाके में तापमाने 2.3 डिगरी सैल्चेस पहुंच गया है यह इलाका दिल्ली हरियना सीमा पर है दिल्ली में गर्मी के सबी रिकोड तूट गए है कहा जा रहा है कि आने वाले कुछ दिनों तक यह गर्मी जारी रहेगी इस वीडियो में फिलाल इतना ही हम मिलते हैं फिर किसे नई वीडियो में ने टोपिक के साथ तब तक के लिए जै हिंद जै भारत